हेलो दोस्तों, good evening to all of you friend. जैसा कि आप सभी को पता है, डेली शाम सात बजे हमारे चैनल पर U P triple S C PET परीक्षा दो हज़ार बाईस के लिए फुल सिलेबस, कंप्लीट सिलेबस का एक प्रैक्टिस सेट होता है, जिसमें हम टॉपिक वाइज जितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसी के अकॉर्डिंग ये प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं। जैसे हिस्ट्री के अगर पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो पांच क्वेश्चन हिस्ट्री के आपके, और वो भी हिस्ट्री में जिस जिस टॉपिक से सिंधु घाटी सभ्यता है, वैदिक संस्कृति है, बौद्ध धर्म है, जैन धर्म है, इन सभी से ही प्रश्न रहेंगे। आउट ऑफ सिलेबस कुछ भी नहीं रहता इस प्रैक्टिस सेट में। तो आप लोग इस प्रैक्टिस सेट को फॉलो कर सकते हैं और अपना वीक पॉइंट को भी पकड़ सकते हो भाई कि कौन सा टॉपिक हमारा वीक है, कौन सा मुझे ज़्यादा पढ़ना चाहिए, कौन सा स्ट्रांग है। तो आइए एक नया प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते हैं दोस्तों। रेगुलर सात बजे आप लोग आ जाया करिए, और अगर आप लोग कहेंगे तो जल्द ही इन, इन क्लासेस को लाइव स्टार्ट कर देंगे करना। फिलहाल आप लोगों की सपोर्ट की जरूरत है, सभी लोग शेयर कर दिया करो भाई और लाइक कर दो। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। उम्मीद करते हैं आज ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आप सही करेंगे। साथ ही साथ कल मैंने आप सभी को U P triple S C PET की गाइड बुक रिकमेंड की थी। आज मैं आप सभी को, काफ़ी बच्चे प्रैक्टिस सेट भी पूछ रहे थे, तो भाई पूजा पब्लिकेशन की U P triple S C PET न, जो नवीन सिलेबस है उस पर आधारित प्रैक्टिस सेट भी तैयार किया गया। बिल्कुल हूबहू जिस तरीके से मैं प्रैक्टिस सेट करवा रहा हूँ वैसा ही सेट आपको इस बुक में देखने को मिलेगा। तो आप इस बुक को परचेज कर सकते हो। ऑनलाइन बाई करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से परचेज कर सकते हो, या फिर आप इजीली मार्केट में भी ले सकते हो इस बुक को। आप अपने नियरेस्ट जो बुक स्टॉल है वहां पर पता कर सकते हो। पूजा पब्लिकेशन नाम है इस बुक का। इस तरीके से इस पर आपको लोगो मिल जाएगा, ये कवर पेज है, लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चाहे तो ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों इनका एक O M R sheet based भी U P triple S C PET का आता है, इसमें आपको ओ एम आर भी मिल जाएगा, यानी ओ एम आर सीट यानी आंसर सीट मिल जाएगा, गोला बनाने वाला वो भी आपको मिल जाएगा। लिंक इसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जाकर परचेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। तो पहला हमारा टॉपिक रहता है भारतीय इतिहास। भाई पहला प्रश्न है, उत्तर करिएगा क्वेश्चन नंबर वन डाल के। ऋग्वेद में किस नदी को माते तमा, देवी तमा एवं नदी तमा नाम से संबोधित किया गया है? क्वेश्चन नंबर वन का देखते हैं भाई कितने छात्रों का आंसर मालूम है, कमेंट करके बताओ भाई वन का आंसर क्या हो जाएगा। यहां पर वन का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई सरस्वती नदी को। अगला है क्वेश्चन नंबर दो है, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए किस शब्द का उल्लेख किया गया है? क्वेश्चन नंबर दो का जवाब दीजिए। दो नंबर का सी हो जाएगा भाई कैवल्य। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? मगध की पहली राजधानी पूछी गई है यहां पर। क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब दें आप लोग। क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा गिरिव्रज यानी राजगृह। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर चार है, महमूद गजनवी के सोमनाथ अभियान के समय चोल राज्य का शासक कौन था? भाई चार का जवाब दो, लाइक जरूर कर देना भाई। हर सेक्शन में आंसर करते जाओ और हर सेक्शन में बताना कितने प्रश्न सही जा रहे हैं आपके। जैसे हिस्ट्री का पांच तो पांच में कितने गए, तीन गए या दो गए, ये लिख के बता देना। चार नंबर का उत्तर आपका ऑप्शन डी का उत्तर हो जाएगा, राजेंद्र प्रथम थे भाई। अगला देखिए भाई क्वेश्चन नंबर पांच है, इतिहास का आखिरी प्रश्न, अकबर ने नया धर्म दीन इलाही किस वर्ष में प्रारंभ किया? पांच नंबर का उत्तर दें आप लोग।
रेगुलर सात बजे आता है भाई, डेली सात बजे ये टेस्ट होता है, प्रैक्टिस सेट जरूर ज्वाइन किया करें। सेवन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी का, सॉरी फाइव का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी का राइट उत्तर हो जाएगा। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने दीन इलाही आरंभ किया। अगला देखो भाई, चलो अगला टॉपिक है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। तो छठा नंबर प्रश्न है, कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के बाद सुभाष चंद्र बोस व दक्षिणापंथियों का समस्त विवाद किस प्रश्न पर केंद्रित हो गया? क्वेश्चन नंबर छह का उत्तर दीजिए। छह नंबर का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए का राइट उत्तर हो जाएगा, कांग्रेस के कार्यकारिणी समिति के गठन पर। ए ऑप्शन यहां पर बिल्कुल सही है। अगला देखिए भाई क्वेश्चन नंबर सात है, देखिए उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? क्वेश्चन नंबर सात बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है भाई, जवाब दीजिए। सात नंबर का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहां पर जितने भी बच्चे आंसर कर रहे हैं सेवन का क्या हो जाएगा? सेवन का बी का राइट उत्तर हो जाएगा भाई लॉर्ड कर्जन। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर आठ है, महात्मा गांधी किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे? आठ नंबर का उत्तर दीजिए। आठ का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए का उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए थे। अगला है नौ नंबर पर, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित है? कौन सा सही सुमेलित है? नौ का जवाब देना है भाई। यहाँ पर दो एक ऑप्शन नहीं दिख रहा है, ये देखिए एक ऑप्शन और दिख गया आपको नीचे, कौन सा हो जाएगा बताओ भाई? नौ नंबर का जवाब दो, डी वाला ऑप्शन नेक्स्ट स्लाइड पे है। क्वेश्चन नंबर नाइन का उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा भाई, servant of Indian society Gopal Krishna Gokhale बिल्कुल सही सुमेलित है, बाकी सारे गलत हो जाएंगे। अगला देखिए भाई क्वेश्चन नंबर दस है, गदर पत्र का, का प्रथम अंक किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? दस नंबर का जवाब दीजिए। दस का उत्तर क्या हो जाएगा? दस का ए हो जाएगा भाई, उर्दू में। अगला है हमारा टॉपिक भूगोल भाई। ग्यारह नंबर पर से अयोध्या किस नदी के तट पर अवस्थित है? किस नदी के किनारे बसा है भाई अयोध्या? ग्यारह का सभी को जवाब मालूम है, सरयू नदी के किनारे, सी सही है। अगला है बारह नंबर, मेटटूर बांध किस नदी पर बनाया गया है? क्वेश्चन नंबर बारह का उत्तर दीजिए आप लोग। बारह का ये हो जाएगा कावेरी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तेरह नंबर का भी जवाब दीजिए आप लोग। तेरह का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई वूलर झील। सबको याद है भाई वूलर झील जो है भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। अगला देखिए भाई क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन सा हिमंद हिमनद उत्तराखंड में स्थित नहीं है? क्वेश्चन नंबर चौदह का जवाब दीजिए भाई आप लोग।
चौदह नंबर का उत्तर आपका ऑप्शन ए करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई, कंचनजंगा। कंचनजंगा बिल्कुल सही है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मेघालय के पठार भाग हैं। मेघालय के पठार भाग कौन से हैं भाई? क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भाई पंद्रह नंबर का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, प्रायद्वीपीय खंड का। अगला देखो भाई टॉपिक हमारा स्टार्ट हो रहा है भारतीय अर्थव्यवस्था इकोनॉमिक्स से। सोलह नंबर प्रश्न है, गरीबी हटाओ का नारा कौन सी पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया था? सोलह नंबर का उत्तर बताइए कमेंट में। सोलह नंबर का उत्तर आपका ऑप्शन बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, चौथी पंचवर्षीय योजना में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत में ऑपरेशन फ्लड श्वेत क्रांति कार्यक्रम के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर सत्रह का उत्तर दीजिए। सत्रह का क्या हो जाएगा? सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई, डॉक्टर वर्गीस कुरियन बिल्कुल सही जवाब है। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, भारत में डब्ल्यू टी ओ की सदस्यता कब ग्रहण की? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का जवाब दीजिए। डब्ल्यू टी ओ की सदस्यता, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की सदस्यता कब ग्रहण की? तो अट्ठारह नंबर का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा भाई, सन उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला प्रश्न देखिए भाई क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में किस बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ? उन्नीस का उत्तर दो आप लोग। उन्नीस का डी हो जाएगा, Reserve Bank of India R B I. अगला है बीस नंबर, भारत में नवीनतम विमुद्रीकरण कब किया गया? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का उत्तर, ट्वेंटी का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा दो हज़ार सोलह। भारत में नवीनतम नवीनतमकरण नवीनतमकरण विमुद्रीकरण कब किया गया था भाई? दो हज़ार सोलह में डीमोनेटाइजेशन हुआ था। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? बहुत आसान प्रश्न आ गया ये तो भाई संविधान का। इक्कीस का जवाब दीजिए आप लोग। इक्कीस नंबर का उत्तर बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, बी एन राव। अगला है बाईस नंबर, निम्न में कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समानता का अधिकार देता है? बाईस नंबर का भी जवाब दो आप लोग। बाईस का उत्तर क्या हो जाएगा? बाईस नंबर का उत्तर आपका ऑप्शन बाईस का सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई, के एम मुंशी। के एम मुंशी हो जाएगा, गलत हो जाएगा। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? बी एन राव थे। कौन थे भाई? B N Rao. B correct उत्तर हो जाएगा यहाँ पर बी। कुछ बच्चे यहाँ पर सी जवाब दे रहे हैं, गलत हो जाएगा। बाईस देखो, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समानता का अधिकार देता है? बाईस का जवाब दीजिए भाई। बाईस का उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पर?
क्वेश्चन नंबर बाईस का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहां पर सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, अनुच्छेद चौदह। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है बताओ भाई, तेईस का जवाब दीजिए। तेईस का सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, राष्ट्रीय महत्व के स्थानों व स्मारकों की रक्षा करना। अगला है क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भारत में राजनैतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत कौन सा है? कौन है भाई? क्वेश्चन नंबर चौबीस का जवाब भाई, चौबीस का उत्तर बताओ भाई, चौबीस का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा जनता। अगला है पच्चीस नंबर, लोकसभा के केंद्र शासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व कितना हो सकता है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस का उत्तर, पच्चीस का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई बीस सदस्य। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, यहाँ पर समान विज्ञान है, निम्न में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? सदिश राशि और अदिश राशि नाइन्थ में ही पढ़ा होगा। छब्बीस का उत्तर दें आप लोग, बेसिक सा क्वेश्चन आएगा भाई, नाइन्थ लेवल का क्वेश्चन रहेगा। छब्बीस का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा पर आयतन। अगला है सत्ताईस, सापेक्ष आर्द्रता नापी जाती है, सापेक्ष आर्द्रता नापी जाती है भाई बताओ किससे? हाइग्रोमीटर से, बिल्कुल सत्ताईस का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा हाइग्रोमीटर, बहुत बढ़िया। अगला देखो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, कावकों का अध्ययन किसमें किया जाता है? कावकों का अध्ययन किसमें किया जाता है बताना है आपको भाई। अट्ठाईस नंबर का जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन ए का उत्तर हो जाएगा माइकोलॉजी। कावकों का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी कहलाता है। एंटोमोलॉजी पता है आपको क्या कहलाता है? एंटोमोलॉजी में कीट पतंगों का अध्ययन किया जाता है। आर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। फाइकोलॉजी जो है इसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है, शैवाल जो पानी में पाए जाते हैं उसका अध्ययन किया जाता है। अगला देखो उनतीस नंबर, स्टार फिश का संबंध निम्न में से किससे है? उनतीस का जवाब दो, उनतीस का उत्तर, और लाइक कर दो भाई क्लास को, सभी लोग लाइक करेंगे। उनतीस का जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहां पर क्या हो जाएगा? बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई, बहुत बढ़िया। अगला देखिए भाई क्वेश्चन नंबर छप्पन पे आ जाएंगे, बाकी हम गद्यांश वगैरह स्किप करते हैं। यहाँ पर छप्पन पे आ जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? छप्पन बताओ, हिंदी करेंगे हम लोग। छप्पन का उत्तर दो, कौन सा वाक्य शुद्ध है यहाँ पर? तो छप्पन का राइट आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई? छप्पन का जवाब आपका ऑप्शन सी का राइट उत्तर हो जाएगा भाई, मैं सारी रात जगता रहा। अगला है क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, निम्नलिखित शब्दों में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? चलो बताओ भाई सत्तावन का जवाब दो, पुल्लिंग शब्द कौन सा है साथियों? सत्तावन का जवाब कमेंट करते रहो आप लोग।
सत्तावन का उत्तर आपका ऑप्शन सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई, अध्यापक। अगला है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, निम्नलिखित शब्दों में संस्कृत भिन्नार्थक शब्द की पहचान करें। अली और अली, अली और अली दोनों एक जैसे शब्द हैं लेकिन अर्थ के अनुसार अलग अलग हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का जवाब दीजिए। अट्ठावन का ए हो जाएगा, ये अली जो दिया गया इसका मतलब भौरा होता है, अली का मतलब सखी होता है होता है। अगला है उनसठ नंबर, कर्कश का विलोम निम्नलिखित में से कौन सा हो जाएगा? कर्कश का विलोम बताओ भाई, कर्कश। क्वेश्चन नंबर उनसठ का उत्तर आपका ऑप्शन सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, मधुर होता है। कर्कश का मतलब बहुत कर्कश आवाज ही आपकी, बहुत बहुत तीखी आवाज है, बहुत तेज आवाज है जो कान में चुभती है उसको कर्कश बोलते हैं, तो मधुर हो जाएगा उल्टा। साठ देखो, ताथ्य शब्द का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? ताथ्य शब्द का संधि विच्छेद करो भाई, बहुत अच्छा शब्द आया यहाँ पर। साठ नंबर का उत्तर हो जाएगा डी, डी का उत्तर हो जाएगा तथाधन एव बराबर ताथ्य हो जाएगा। चलो जी अगला देखो, सामान्य जागरूकता, सामान्य जागरूकता इक्यासी से स्टार्ट हो रहा है। किस देश ने वर्ष उन्नीस सौ वर्ष दो हज़ार उन्नीस का डेविस कप जीता? क्वेश्चन नंबर इक्यासी का उत्तर दीजिए। इक्यासी नंबर का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर जितने भी बच्चे आंसर कर रहे हैं बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई, स्पेन ने। अगला है बयासी नंबर, प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद जाकिर हुसैन के संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर बयासी जवाब दीजिए आप लोग। बयासी नंबर का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बयासी का उत्तर ऑप्शन ए करेक्ट उत्तर हो जाएगा, फ्रांस। साथियों साथियों फ्रांस बिल्कुल सही है। अगला देखिए भाई क्वेश्चन नंबर बयासी, सॉरी एक सेकंड, इक्यासी नहीं बयासी का लगाना था मैंने, इक्यासी भी टिक कर दिया गलती से शायद, माफ कीजिएगा भाई। बयासी का क्या हो जाएगा? बयासी का ए होगा भाई, तबला। ए था यहाँ पर ए टिक कर दिया, गलती हो गया भाई। स्पेन यहाँ पर सही था इक्यासी में, बयासी में तबला होगा। प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद जाकिर हुसैन किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित है भाई? तबला से। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर तिरासी है, श्रमिक दिवस मनाया जाता है। श्रमिक दिवस मनाया जाता है भाई कब, किस तिथि को श्रमिक दिवस के रूप में मनाया जाता है? Labour day. Question number तिरासी का जवाब बताओ। तो तिरासी का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा एक मई को। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर चौरासी है, लक्षद्वीप की राजधानी है। लक्षद्वीप की राजधानी कौन सी है बताओ भाई, क्वेश्चन नंबर चौरासी का उत्तर। चौरासी का जवाब क्या हो जाएगा? चौरासी नंबर का उत्तर हो जाएगा भाई आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर चौरासी का जवाब हो जाएगा, चौरासी का सी हो जाएगा भाई, कवरत्ती। अगला देखो भाई क्वेश्चन नंबर पचासी, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? ओणम बताओ भाई, पचासी का जवाब दो।
पचासी का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर हो जाएगा, केरल हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर छियासी है, चश्मा ए शाही कहाँ स्थित है? चश्मा ए शाही कहाँ स्थित है बताओ भाई। छियासी का जवाब, छियासी नंबर का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, छियासी का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा भाई, श्रीनगर में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सत्तासी है। प्रश्न देखिए, पद्मावत के लेखक कौन है पूछा गया है, सत्तासी का जवाब, सत्तासी का ए हो जाएगा मलिक मोहम्मद जैसी। अगला देखिए भाई क्वेश्चन नंबर है इक्यासी, इक्यासी हो गया भाई, दोबारा कर लिया शायद, कोई बात नहीं। तो यहीं तक आज हम करेंगे भाई आपका अपना प्रैक्टिस सेट। उम्मीद करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न सही के होंगे। कौन से कौन से टॉपिक में आपने कितने प्रश्न सही किए हमें कमेंट में लिख के जरूर बताएं। एक लाइक तो बनता है भाई, शेयर करना। डेली शाम सात बजे लाइव होता है भाई क्लास, जरूर जुड़िए। सुबह भी होता है, नौ बजे भी क्लास होती है, टॉपिक वाइज चल रही है। जैसे संस्कृत आपका हिस्ट्री से करवा रहे हैं, हिस्ट्री में आपका बौद्ध धर्म हो गया, आपका सिंधु घाटी सभ्यता हो गई, कल आपको वैदिक संस्कृत से मिल जाएगा प्रश्न, इस तरीके से करवा रहे हैं भाई, तो कंटिन्यू लिया करें।